अगर दातों में कैविटीज हैं तो प्रॉपर फिलिंग होना चाहिए अगर दातों सेंसिटीव भी ना होना चाहिए फिलिंग प्रॉपर मेटियल से यानि के गिलाश आइनुमर फिलिंग कराना चाहिए तो वो कहां कराये जो स्टुडेंट्स कराते हैं कभी ऐसा भी देखा गया है कि लोग एक्सपर्ट डॉक्टर के पास ना जाके कहीं और भी चले जाते हैं तो क्या वो लोग सही से फिलिंग करते हैं? यह जरूरी है कि यह पहले शूर करे कि दाँट सेंसीटीव ना हो गया हो एक्सपोज ना हो गया हो इसके लिए किछी एक्सीट्डनेटिस्ट के पास में जाएं और यह चेक करा लें के दात में रस्यटी की रिक्वाइर्मेयमेंट तो नहीं तो अचनी पीरिलिंग कराएं बहुत सारे जिभनशे करते हैं तो हमजह रिपलायर को ये करते हैं कि प्रॉपर प्रोसीजर के बाद आप अपना जो भी काम कराना और प्रॉपर प्राशीजर से कराई को किया मतलब होने प्रॉपर प्रॉपर कराना पुमिलिजर यह का Music ज़रूरत है अगर उकारिमेंट है फीलिंग की तो फीलिंग जरूर करना है वहना दाथ एक्सपोस और पेन्फुल हो जाया यानि कहने का मतलब है प्रॉपर प्रोसीजर का मतलब है कि ये इक्सपर्ट डॉक्टर के पास ही जाए। है यह जो कि इस किंपने दाटों में फिलिंग होना चाहिए जोकि एक्सक्थ हो जाए किसी भी मेडिकल है उमाण के कम से कम दाटों में फिलिंग हो तो की परोपर केसे करें उससे कम से कम दात мож TON तो आपके लिए सेफ़ पॉइंट रहेगा ओके अच्छा एक नेक्स कॉश्चन और है जो कि बहुत सारे लोग पूछते हैं और कॉश्चन है कि दातों में अगर कैप लगा है किसी भी दात में तो क्या उसके बाद भी अगर री मेडिकल उसको दे दिया जाता है तो फिर वो तो उसके नीचे आर्सीटी होना बहुत जुरूरी है अगर आपको री मेडिकल दिया गिया है तो इसका मुदल भी है कि या तो आपने सही से बता नी पाएं वहां पे या अपना परान पहले का एक्सरे नी दिखाया या आपने कि मेरे दात ये आर्सीटी करके कैप लगाया अगर आपको री मेडिकल दिया गिया है तो किसी सरकारी अस्त तषीड में जाके उस दात का प्रॉपर चेक-ब कराइं एक्सरे कर आइं और अगर दान्त में RCT करके कैप लगाए गया है तो उस दान्त की रिपोर्ट और X-ray जाके वहाँ प्रिजेंट करें और वहाँ से सार्टिकेट भी ले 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 वहाँ से एक लिखवाल एंडक्टर से कि यह दान्त का फिट है यह दान्त में पूरा ट्रीट्मेंट हो चुका है यानि सर उसमें जो कैप लगाने से पहले का जो ट्रीट्मेंट है वो दान्त का पूरा स्थीक से नहीं हुआ है इसलिए यह प्रॉब्लम आई है अभी यह नहीं पता है कि मेडिकल दिया गया तो उन्हें श्योर नहीं है कि वो दान्त में RCT करी गई है या नहीं करी गई है इसको सब्सक्राइब करने के लिए आप सब्सक्राइब जाएं वो दान्त का X-ray कराएं एक्सरे में अगर आपकी RCT है तो फिर डाक्टर से मेंशन कराके उसकी रिपोर्ट ले ले वो एक्सरे को ले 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 वो जाके वहाँ पर रोडियूस कर रहें और अगर दान्त की R सब्ट्राइब करें लेकिन मैं इसमें अपना Integr Kodak कि कुछ लोगों को Implant नहीं पता होता है कि Implant क्या होता है क्यों िए वो फिक्स दातों को implant समझते है तो ये दोनों चीजों को giyre करते उसे भीडाबू समझते है कंधी करे गाइब बहूं सब्सक्री साण गानध Sonmosuna a शादी करें के लिए वर्ना कि great ओनात wanna institute उसको पर ही दान बना देते उसे क्या होता है सबोरी पास वें पैज दूता है उनमें कुशनी करना पॉटता है वरना क्या होता है लोग ब्रीच बनाना पूटा है दनत fix लगाने के लिए जो बराबर के दो दात होते हैं एक आगे-एक पीछे उन दातों पर आड़सीटी गर के पर गर पीक्राउन चड़ायाँ उन दातों पर прॉसस्टों बराबर के दातों को कुछे ला तो।किती पेघा पी जब वाले दाज़ 뒤 करी नोरेव्ग व करेंगेगेों क्या। कॉल मिला कर हमें इंप्लांट के बारे में ज़्यादा सोचना चाहिए हैं वीरिज के दिघा है तो बेके जब कर को जाएंग मगर आपनी साधें निद द अरिपोर्ड Okay Sir next question हाणा है ए यह commitment है जो भी हमने आप से बात की मेरा .. जो front एक दाम से है तो मैं क्या करूं कोई दामी मिसिंग को front हो , या back tooth हो उसको replace करना जरूरी है कोई दाम मिसिंग है तो इसका number Mezz हो जाएगा And if friend दाम ख्राब है तो देखता ही impression साव ऑगा और फ्रेंट दान के जरीए भी कुछ एक्टिविटीज करना पड़ सकती हैं कुछ जॉब हो सकता है तो उसे भी दिक्का दा सकती है तो बेटर यह को रिप्लेस कराएं और इंप्लांट के जरीए करा लें तो जादे बितर वात हैं इंप्लांट लग जाएगा तो दाज जैसे कि अच्छे से यह क्लियर हो गया होंगी जो भी आपके सवाल देए तो अगर आपके फिर भी और सवाल है तो आप जबन कमेंट ऑप्शन भी नीचे करें हम फिर दुबारा समयलेंगे अरफ चाहप से और कोशिच करेंगे यह उन सवालों को भी आपके साथ बैठकर करें तै